हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम डिस्कस करते हैं exception handling के बारे में। java में बहुत अलग होती है exception handling बाकी सबसे, तो हम इसको पूरा अच्छे से डिटेल में करेंगे। exception handling बहुत ही इम्पोर्टेंट फीचर है java प्रोग्रामिंग का, क्योंकि ये हमें रन टाइम एरर्स जो से जो एक्सेप्शंस आते हैं उसको हैंडल करने में हेल्प करता है। तो हम आज पढ़ेंगे exception handling क्या होती है, exception क्या होता है, इस exception handling exception कौन कौन किसी तरह के होते हैं, exception क्लासेस क्या होती हैं और बेसिकली उनको हैंडल कैसे किया जाता है। सब एग्जाम्पल्स के साथ ही देखेंगे हम। तो exception क्या होती है? exception एक अनवांटेड इवेंट है जो इंटरप्ट करती है normal flow of the program को। एक मान लो प्रोग्राम है, कुछ वो चल रहा है, पूरा एग्जीक्यूट हो रहा है, बीच में exception आई और सीधा रन टाइम एरर आ गया जो कि एक यूज़र को समझ भी नहीं आ रहा अचानक से हुआ क्या। तो ये उन अनवांटेड इवेंट्स को होते हैं, ठीक है। तो अब exception क्या करती है, हमारा प्रोग्राम जो चल रहा होता है उसको टर्मिनेट कर देती है, उसे बंद कर देती है वहीं पर। तो हमें इसे हैंडल करना चाहिए। हम ऐसे अपना कोई प्रोग्राम ऐसे ही टर्मिनेट तो नहीं करवा सकते। तो आ, उस केसेस में एक सिस्टम जनरेटेड एरर तो शो होता ही है, लेकिन वो समझ में आता नहीं है। लेकिन जो एक्सेप्शंस होती हैं जब हम java से हैंडल करते हैं उन्हें, तो हैंडल करने के बाद इसका मतलब ये है कि एक ऐसा एरर मैसेज शो कर दे यूज़र को कि यूज़र को समझ आए कि हुआ क्या है वाकई। तो इसलिए हम exception handling को आज डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम देखते हैं कि exception होती क्यों है। हम ये कह रहे हैं कि exception हो जाती है, प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाता है। exception वाकई होती क्यों है? exception के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल ले लें कि हम एक ऐसी फाइल को रीड करवा रहे हैं जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करती, उस नाम की फाइल हमारे सिस्टम में है ही नहीं, हमारे हमारे उस फोल्डर में है ही नहीं, और हम उस फाइल को रीड करा रहे हैं, तो ऑब्वियसली एक एरर आएगा और वो एरर ऐसे ही अजीब से वर्ड्स में आएगा। तो हम जब ऐसा कुछ करते हैं या हमारे नेटवर्क कनेक्शन प्रॉब्लम होती है या हम कुछ ऐसा इनपुट दे देते हैं कि जिससे एरर आता है, तो वो सब होती हैं हमारी एक्सेप्शंस। अब exception को हैंडल करना एक प्रोग्रामर का काम होता है। आप सब प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो आपको exception handling आना ही चाहिए। exception हैंडल कुछ तो होते हैं कि डायरेक्ट टर्मिनेट हो जाते हैं, वो सीधा टर्मिनेट हो जाता है और एक सिस्टम जनरेटेड एरर शो होता है, तो हम उसको अपने ही लैंग्वेज में लिख लेते हैं। जो कंपाइल टाइम एक्सेप्शंस होती हैं वो तो ठीक है, हमें सिस्टम जनरेट करके दे देता है, लेकिन जो रन टाइम एक्सेप्शंस होती हैं उससे तो सीधा ही प्रोग्राम जन टर्मिनेट हो जाता है हमारा। तो जैसे मैंने आपको एग्जांपल्स तो बता ही दिए। अब उनको जो ये सिस्टम जनरेट करके देता है exception के नाम, वो कुछ भी प्लीजेंट नहीं होते रीड करने में, उन्हें कुछ समझ नहीं आता है उनसे, तो हम अपनी तरफ से एक मैसेज डालेंगे। अब हम देखते हैं, अब हम बात करते हैं अगर एडवांटेजेस क्या हैं हमारे पास। एडवांटेजेस exception handling की हमारे पास ये हैं कि जो फ्लो होता है प्रोग्राम का वो ब्रेक नहीं होता। जहाँ पर exception आई वहाँ का एरर शो करेगा और हमारा जो प्रोग्राम चल रहा है, जो फ्लो में, जिस पे फ्लो में हमारा प्रोग्राम चल रहा है वो इंटरप्ट नहीं होगा। तो इसलिए हम हम exception handling को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब आप ये भी बहुत कंफ्यूज होते होंगे कि एरर और exception इस दोनों में डिफरेंस क्या है। एरर और exception इन दोनों में डिफरेंस क्या है। एक्चुअली एरर क्या होता है, जब बहुत कुछ गलत हो जाता है और एप्लीकेशन में क्रैश करने के सिवा उसके पास कोई चारा नहीं रह जाता, तो उसे बोलते हैं हम एरर। exception कुछ इवेंट्स होते हैं एक जो कोड में अकर होते हैं, उनको हैंडल किया जा सकता है, एक प्रोग्रामर उनको हैंडल कर सकता है और कुछ करेक्टिव मेजर्स ले तो उनको इजीली हैंडल कर सकता है। अब बेसिकली ये सब एक्सेप्शंस होती हैं, रन टाइम एक्सेप्शंस जो होती हैं, अर्थमेटिक exception. आप मान लीजिए कर रहे हैं, ज़ीरो से डिवाइड कर रहे हैं, तो इस टाइप की exception हो गई। और भी अर्थमेटिक exception होती हैं, आप किसी में कुछ भी ऐड कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, जो भी मैथमेटिकल रिलेटेड एक्सेप्शंस होती हैं वो अर्थमेटिक exception में आती हैं। क्लास कास्ट exception होती हैं, array index out of bound exception होता है कि आप एरे से बाहर का, मान लो एरे का साइज डिफाइन है दस और आप एक ऐसा एलिमेंट रीड कर रहे हैं जो उस साइज़ के बाहर का है, तो हमें array index out of bound exception होता है वो। इसी तरह नल पॉइंटर exception होता है, नंबर फॉर्मेट exception होता है, ये सब तरह के exception हमारे पास आते हैं। तो ये सब हैं। अब हम आ जाते हैं, ये आप कुछ देख सकते हैं, अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ exception पे। दो तरह के exception होते हैं हमारे पास, चेक्ड exception और अनचेक्ड exception. चेक्ड exception जो होता है वो बेसिकली हमारा ये हम वैसे चेक्ड exception जो होता है जो कंपाइलर चेक कर देता है कंपाइलेशन के दौरान, और जो ये सब exception होते हैं ये होते हैं अनचेक्ड, या इनको हम रन टाइम exception भी बोलते हैं। चेक जो होता है वो कंपाइलेशन टाइम कंपाइलेशन के टाइम पे कंपाइल टाइम पे हमारे पास होता है, और ये हमारे पास रन टाइम पर होता है। ठीक है, तो ये हमारे पास दो तरह के exception हो गए। रन टाइम exception के अलावा जो भी ये no such method exception, SQL exception, class not found exception, IO exception, ये सब हमारे पास जो एग्जाम्पल हैं ये हमारे पास कंपाइल वाले एग्जाम्पल हैं, यानी कि चेक्ड exception हैं। ठीक है, तो ये था इस सब का। अब हम देखते हैं कि इसमें कुछ ब्लॉक्स होते हैं, ट्राई कैच ब्लॉक या कैसे, उस सबको हम पढ़ते हैं। फाइनली ब्लॉक होता है वो देखते हैं। तो हमने देख लिया कि exception कैसे हैंडल होते हैं, क्या करते हैं। अब हम प्रोग्रामिंग वे में देखते हैं कि एग्जैक्टली होता क्या है। जब हम एक exception को हैंडल करते हैं तो एग्जैक्टली प्रोसीजर क्या होता है, क्या ब्लॉक्स बनते हैं, वो सब हम स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं ब्लॉक्स पे। इसमें क्या होता है, ट्राई कैच होता है, ये आपने शायद सुना हो। ट्राई कैच ब्लॉक होते हैं। ट्राई ब्लॉक होता है, कैच ब्लॉक होता है और फाइनली ब्लॉक होता है। फाइनली को हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम ट्राई और कैच को देखते हैं। ट्राई ब्लॉक में क्या होता है, हम वो सारी स्टेटमेंट्स लिखते हैं जिसमें exception होने के चांसेस होते हैं। एक ट्राई ब्लॉक में जैसे अगर हमने कुछ स्टेटमेंट्स लिखी हैं, कुछ अर्थमेटिक ऑपरेशंस लगाए हैं उस पर, तो हम वो ट्राई ब्लॉक में डाल सकते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि अगर उसमें exception हो सकता है तो हम उसे ट्राई ब्लॉक में डाल देंगे। और ट्राई ब्लॉक के बाद हमारे पास आता है कैच ब्लॉक, जो कि हैंडल करता है exception जो ट्राई ब्लॉक से एसोसिएटेड होता है। ठीक है, एक ट्राई ब्लॉक कैच ब्लॉक से और फाइनली ब्लॉक से या फिर दोनों से घिरा हो सकता है। ट्राई ब्लॉक के बाद कैच ब्लॉक हो सकता है या फाइनली ब्लॉक हो सकता है या कैच और फाइनली ब्लॉक हो सकता है। हम कैच और फाइनली को भी देखेंगे। ट्राई ब्लॉक का ये सिंटैक्स बेसिकली ऐसा होता है, ट्राई लिखते हैं हम, कर्ली ब्रेसेस लगाते हैं और उसके अंदर स्टेटमेंट्स जो हमारे प्रोग्राम में नॉर्मली लिखते हैं हम वो ट्राई ब्लॉक में लिख देते हैं अगर हमें उसमें exception होने के चांसेस हैं। इस तरह से हम उसके अंदर अपनी वो प्रोग्रामिंग वाली स्टेटमेंट्स लिख देते हैं जो हम अदरवाइज़ लिखने वाले थे। ठीक है, अब ये हो गया ट्राई ब्लॉक की बात। अब हम आते हैं कैच ब्लॉक पे। कैच ब्लॉक बेसिकली वो ब्लॉक होता है जहाँ पर हम अपने एक्सेप्शंस को हैंडल करते हैं। इस ब्लॉक के बाद, ये ब्लॉक जो होता है ट्राई ब्लॉक के बाद आता है। पहले ट्राई से जो exception उसमें जनरेट होगी वो कैच ब्लॉक अपना कैप्चर करेगा। एक सिंगल ट्राई ब्लॉक के साथ सेवरल कैच ब्लॉक्स हो सकते हैं। एक सिंगल ट्राई ब्लॉक के सेवरल कैच ब्लॉक्स होते हैं because हो सकते हैं because उसके अंदर एक से ज़्यादा एक्सेप्शंस भी हो सकती हैं हमारे पास। तो इसलिए हम एक कैच ब्लॉक भी हो सकता है और मल्टीपल कैच ब्लॉक्स भी हो सकते हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं कि अर्थमेटिक अर्थमेटिक exception आ गई है हमारे पास ट्राई ब्लॉक में, तो उसको कैच ब्लॉक में हम वो कर देंगे, हैंडल कर लेंगे। exception टाइप लिखते हैं, कैच लिखते हैं, exception टाइप लिखते हैं और ऑब्जेक्ट लिखते हैं। ये अभी हम अच्छे से प्रोग्राम में करेंगे, देखेंगे कि कैसे हम प्रोग्राम बना के देखेंगे। तो आ, हम प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, जैसे ही exception आती है हमारे पास, उसका जो हमारे पास एग्जीक्यूशन का कंट्रोल होता है वो कैच ब्लॉक के पास चला जाता है। तो एक एग्जांपल है, एक क्लास बनाई है मैंने, उसके अंदर एक मेन मेथड लिखा है, दो इंट है, नम वन नम टू। एक ट्राई ब्लॉक बना लिया है मैंने, नम वन की वैल्यू ज़ीरो इनिशियलाइज की है, नम टू की sixty two by num one मैंने डाल दी है बेसिकली। ठीक है, तो जब मैं नम टू को प्रिंट करना चाहूँगी, अब मैं किसी भी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करती हूँ तो मेरे पास exception आता है। अब मैं इसको अगर नंबर वन से डिवाइड करूँगी तो मेरे पास exception आएगा, लेकिन मैंने ट्राई ब्लॉक में डाला हुआ है तो वो कैच के पास चला जाएगा। तो कैच के पास एक अर्थमेटिक exception नाम की क्लास है, उसने अर्थमेटिक exception डायरेक्ट लिखना है, जि, जिस टाइप का exception हैंडल करना है उसको डायरेक्ट लिखना है। कुछ क्लासेस होती हैं, अर्थमेटिक exception वाले का क्लास का नाम होता है अर्थमेटिक exception, और लास्ट में उसका ऑब्जेक्ट बना देना है ई। तो कुछ भी ऑब्जेक्ट लिख दिया और इधर मैंने कैच में बेसिकली प्रिंट करा दिया you should not divide a number by zero. और एक जेनरिक exception लिख दी, जेनरिक कैच ब्लॉक बना दिया मैंने exception ई, और इसके अंदर सिंपली प्रिंट करा दिया मैंने exception अकर्ड। और नीचे मैंने कैच ब्लॉक्स के अलावा एक स्टेटमेंट प्रिंट करा दिया। मैं इसको एग्जीक्यूट करके देखती हूँ।
तो इसने पहले ये वाला प्रिंट किया, जहाँ यहाँ पर उसको exception आया, यहाँ से exception आते ही कैच ब्लॉक के पास सारा कंट्रोल चला गया, सारा कंट्रोल कैच ब्लॉक के पास चला गया, तो सीधा पहले ये प्रिंट हुआ you should not divide a number by zero, ठीक है। फिर कैच होकर फिर एक बार कैच हो चुका है तो यहाँ पर तो आएगा नहीं, और फिर ये I am out of try catch block ये प्रिंट हो गया हमारा। तो इस तरह से वर्क करता है। और भी एग्जाम्पल्स देखेंगे हम, अगर ये समझ नहीं आया तो हम और ट्राई करेंगे। अब मैंने आपको बोला था कि एक प्रोग्राम में एक से ज़्यादा कैच ब्लॉक्स भी हो सकते हैं, जैसे कि इसमें थे एक कैच ब्लॉक, दो कैच ब्लॉक, एक ट्राई के साथ दो कैच लगे हुए थे। तो होता क्या है, एक सिंगल ट्राई ब्लॉक के साथ कितने भी कैच ब्लॉक्स हो सकते हैं, और जो जेनरिक वाला होता है वो सब तरह के एक्सेप्शंस को हैंडल कर लेता है, ठीक है। अगर कोई भी exception अकर नहीं हो रहा ट्राई ब्लॉक में तो कैच ब्लॉक भी एग्जीक्यूट नहीं हो रहा। मान लो अगर इधर नंबर वन मेरा थ्री होता, नंबर वन मेरा थ्री होता और अब मैं इसको डिवाइड करती तो मेरे पास किसी भी तरह का exception जनरेट नहीं हो रहा है I think, तो ये कोई भी कैच ब्लॉक नहीं एग्जीक्यूट करता। यहाँ पर इसने नंबर टू को प्रिंट किया सीधा सीधा, जो भी मेरी वैल्यू है sixty two divide by three की, और इसने इसे इसको सीधा सीधा प्रिंट किया। फिर hey I am end of the try block print किया इसने, और कोई भी कैच स्टेटमेंट में नहीं गया और सीधा ये वाली लाइन प्रिंट की, नाइनटीन नंबर लाइन इसने प्रिंट कर दी, I am out of try catch block. तो मल्टीपल कैच ब्लॉक्स में ये होता है। अगर अब है corresponding catch blocks execute for that specific type of exception. अब मैंने अर्थमेटिक exception हो रहा था मेरा, तो मैंने जो कैच ब्लॉक अर्थमेटिक exception को हैंडल करने के लिए बनाया है वो मेरा एग्जीक्यूट हुआ, ठीक है। अब नल पॉइंटर exception होता तो नल पॉइंटर exception वाला इस तरह से उसको लिखा जाता है, वो एग्जीक्यूट होता। अब मैं ये देखना चाहती हूँ कि इसमें क्या होता है कि कैच ब्लॉक जो होते हैं वो सीक्वेंस वाइज वो देते हैं। अगर मैं जेनरिक वाला पहले लिखती तो मेरे पास क्या आता, जेनरिक वाला जब मैंने पहले लिखा तो इसको अर्थमेटिक exception वाले के लिए एरर आ गया। वो कह रहे हैं कि exception arithmetic exception has already been caught, already been caught. इधर मैं इसको ज़ीरो लिख कर देखती हूँ, जब exception आएगा तो मैं बात कर पाऊँगी।
तो बेसिकली आ ये रहा है कि exception, arithmetic exception has already been caught. जब इधर ये हमने स्टेटमेंट लगाई ही क्यों है जब ये वाला exception कोट हो चुका है। अब मैं इसको हटा देती हूँ एक बार के लिए। तो जेनरिक exception ने इसको एग्जीक्यूट कर लिया। तो बेसिकली हमारे पास पहले हमें वही लगाने चाहिए जिस टाइप के exception हो सकते हैं, अगर नहीं तो फिर वो जेनरिक में चला जाएगा। अगर किसी भी टाइप का exception नहीं है तो वो जेनरिक में चला जाएगा। तो मल्टीपल कैच ब्लॉक्स की भी हमने बात कर ली। अब हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं मल्टीपल कैच ब्लॉक्स का। एक एरे है ए, उसका साइज़ है न्यू इंट सेवन कुछ, ठीक है। ए फोर में मैंने ये डाल दी वैल्यू। अब थर्टी बाई ज़ीरो वैल्यू डाली है, ये तो एक तो अर्थमेटिक exception है, ओके। और first print statement in try block, इसको हम एग्जीक्यूट करके ही देखते हैं। मेरे पास पहले आया अर्थमेटिक exception, जैसा कि ये वैल्यू है, ठीक है। अब मेरे पास आया ये वाला, मेरा आउट ऑफ बाउंड नहीं हो रहा, ये भी नहीं चला, ये भी नहीं चला। अगर मान लीजिए मैं इधर ए ऑफ टेन में वैल्यू डालती, ए ऑफ टेन में वैल्यू डालती तो पहले मेरा अर्थमेटिक exception तो आया ही है, थर्टी बाई ज़ीरो में वैल्यू डाल रही हूँ, और उसके बाद उसने बाकी एक्सेप्शंस में नहीं गया, सीधा बाहर चला गया। अब मैं इधर अगर थर्टी बाई टू कुछ डालती तो मेरा array index out of bound exception, line wise वाले exception वो करता है। अगर मान लीजिए कि मैं इसको ऐसे ही रहने देती हूँ और इसको मैं बाद में लिखती हूँ तो क्या होता? तो देखिएगा, पहले मेरे पास इसने अर्थमेटिक exception, जैसे ही जो exception आया, पहले ये वाली वैल्यू मैं जब इसमें डालना चाह रही हूँ, मेरे पास ये वाला exception आया तो इसने यही वाला हैंडल किया। ओके, गॉट it. और भी एग्जाम्पल्स हम देखेंगे, हम एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। ये है फाइनली ब्लॉक का, हाँ, तो फाइनली ब्लॉक भी इसमें ऐड हो गया। हम फाइनली फाइनली ब्लॉक को बेसिकली समझ लेते हैं कि होता क्या है। पहले फाइनली ब्लॉक हमने अभी एक एग्जांपल देख लिया। फाइनली ब्लॉक के साथ भी हम और एग्जांपल्स देख लेंगे, हमें क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट कि exception में, exception handling में होता क्या है, कौन सा एग्जीक्यूट होता है स्टेटमेंट। ये जो मैं अभी आपको बता रही थी, ये ऊपर लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है, इस तरह के एमसीक्यूज आ जाते हैं तो उसका आंसर देना हमारे लिए फिजिबल हो जाता है अगर हम इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स अपने प्रोग्राम के साथ करके देखते हैं। तो बेसिकली क्या किया कीजिए कि आप जो भी प्रोग्राम लिखें आप उसमें थोड़ा बहुत अपनी तरफ से एक्सपेरिमेंट किया कीजिए ताकि आप इस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। ओके, तो अब java के हम फाइनली ब्लॉक की बात करते हैं। फाइनली ब्लॉक वो ब्लॉक होता है, चाहे exception हो चाहे ना हो, वो एग्जीक्यूट होता ही है। फाइनली ब्लॉक में जो भी हम स्टेटमेंट्स लिखते हैं वो एग्जीक्यूट होती ही हैं। हाँ, इसकी कुछ कंडीशंस हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। अभी हम फाइनली ब्लॉक की तरफ ही बढ़ते हैं तो और अच्छे से जानते हैं फाइनली ब्लॉक को। फाइनली कैच और ट्राई तो हमें पता चल गए। अब फाइनली ब्लॉक में जो सारे क्रूशियल स्टेटमेंट्स होती हैं, इसके अंदर फाइनली ब्लॉक के अंदर जो हम सारी क्रूशियल स्टेटमेंट्स होती हैं वो लिखते हैं, क्योंकि ये हमेशा एग्जीक्यूट होता ही है, चाहे ट्राई कैच exception हो या ना हो, ट्राई कैच में वो चीज़ हैंड जाए या ना जाए, लेकिन फाइनली ब्लॉक में उसका फ्लो जाता ही जाता है। तो इसको इसका सिंटेक्स होता है बेसिकली, यहाँ पर एक फाइनली लगा होता है, फाइनली ऐसे लिखा होता है और वही इसके अंदर करली ब्रेसेस लगे होते हैं। तो इस तरह से होता है। तो एक एग्जाम्पल देखते हैं अब हम फाइनली का। एक क्लास बनाई है मैंने एग्जाम्पल, एक मेन मेथड है, उसके अंदर मेरा ट्राई है जैसे कि होता ही है, कैच लगाया है मैंने, उस exception को हैंडल किया है, फिर फाइनली ब्लॉक है। अब देखते हैं फाइनली ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है मेरा कैसे। तो number should not be divided by zero, ये मेरा एग्जीक्यूट हुआ, this is finally block, finally block execute हुआ और out of try catch finally, try catch finally ये वाली चीज़ एग्जीक्यूट हो गई, ये तो क्योंकि इन सबके बाहर है। अब मैं यहाँ पर इसको ऐसा करती हूँ कि हटा देती हूँ exception. exception हटाने के बाद भी मेरा this is finally block print हुआ, चाहे exception अकर हो रहा है चाहे exception अकर नहीं हो रहा है, ये मेरा जो ट्राई कैच के बाद है इसमें जा रहा है या नहीं जा रहा, फाइनली ब्लॉक वाली स्टेटमेंट्स अवश्य ही एग्जीक्यूट होंगी। ओके, तो कुछ पॉइंट्स हैं आप फाइनली ब्लॉक के बारे में। फाइनली ब्लॉक जो होता है वो ट्राई ब्लॉक के साथ एसोसिएटेड होता है, लाइक कैच हो या ना हो, फाइनली को सिर्फ ट्राई चाहिए होता है। कैच हो चलेगा लेकिन ट्राई से उसका काम चल जाता है। यूँ नहीं कि आप ट्राई कैच लगा नहीं रहे, सीधा फाइनली लिख रहे हैं ताकि आपकी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाए, नहीं, आपको ट्राई ब्लॉक लिखना ही होगा, ट्राई लगाना ही होगा फाइनल ब्लॉक पर, फाइनली ब्लॉक बनाने के लिए। फाइनली ब्लॉक टोटली ऑप्शनल होता है क्योंकि पहले मैंने आपको एग्जांपल्स दिखाए थे जिसमें फाइनली ब्लॉक का यूज़ नहीं था और वो प्रोग्राम्स बहुत ही फाइन रन कर रहे थे। आपके कुछ क्रूशियल स्टेटमेंट्स हैं तो फाइनली यूज़ कीजिए, अदरवाइज़ कोई नीड नहीं है।
In normal case, when there is no exception in try block, then the finally block is executed after try block. अगर हमारे पास कोई भी exception नहीं होता ट्राई ब्लॉक में तो फाइनली ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। However, if an exception occurs, then the catch block is executed before finally block. अगर exception होता है, अगर कोई exception अकर हो जाता है तो पहले ट्राई एग्जीक्यूट होगा, ट्राई में exception आया कैच के पास जाएगा, कैच उसे हैंडल करेगा, उसके बाद फाइनली, फाइनली ब्लॉक हमारा एग्जीक्यूट होगा। ओके, अब मान लीजिए फाइनली ब्लॉक के अंदर जो स्टेटमेंट्स लिखी हैं उसके अंदर हमारे पास exception आ गया, तो वो भी उसी की तरह ट्रीट होगा जो फाइनली ब्लॉक के बाहर अगर कोई exception आता तो उस तरह को ट्रीट करते, उसी तरह से फाइनली ब्लॉक के अंदर वाला exception ट्रीट होगा, हमारा बिहेव करेगा। ओके, फिफ्थ है हमारा the statements present in the finally block execute even if the try block contains control transfer. अगर मान लीजिए ट्राई ब्लॉक के अंदर हमारा रिटर्न वगैरह आ गया तब भी हमारा फाइनली ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं। देखिए, अ, मैंने इधर मेन मेथड में एक java फाइनली नाम का, अ, java फाइनली क्लास का मेथड बनाकर मैंने इसको कॉल करा है बेसिकली इस मेथड को। ट्राई के अंदर मैंने सीधा रिटर्न लिखा है, ट्राई के अंदर रिटर्न लिखा है तब भी फाइनली ब्लॉक का स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है। This is finally block, okay, this is पहले फाइनली ट्राई में गया रिटर्न होना था, फिर फाइनली में आया, this is finally block. Finally block can run, can even run, ये वाली, uh, प्रिंट हुई स्टेटमेंट। उसके बाद जो रिटर्न करना था 112 उसने वो रिटर्न किया और वो प्रिंट कर दिया। तो इस तरह से इसका फ्लो चलता है। अब हम देख लेते हैं कि कुछ एग्जाम्पल जहाँ पर फाइनली एग्जीक्यूट नहीं होता। वैसे तो हर एक में होता ही है जहाँ फाइनली एग्जीक्यूट नहीं होता। अगर थ्रेड की डेथ हो जाए, ये बेसिकली हाई लेवल प्रोग्रामिंग में होता है, जब आप कुछ बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो उस चीज़ में थ्रेड्स वगैरह आ जाते हैं, तो उस चीज़ में होता है कि अगर डेथ हो जाए थ्रेड की तो हमारा फाइनली एग्जीक्यूट नहीं होता। अगर सिस्टम डॉट एग्जिट यूज़ कर लेते हैं तो हमारा फाइनली एग्जीक्यूट नहीं होता। Due to an exception arising in finally block, तो हमारा अगर हम कोई exception आ गया फाइनली ब्लॉक में तो वो फाइनली ब्लॉक हमारा कैसे एग्जीक्यूट होगा, पहले तो फाइन उस exception को हैंडल करेगा अगर हमने handling स्टेटमेंट्स लगाई होंगी। अभी मैंने कुछ लिखा है एग्जिस्ट ज़ीरो, अगर इस तरह का कुछ हो जाए उसके अंदर तो भी फाइनली ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होता। इसका कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं इस क्लास को पब्लिक बना दूं पहले। I do this mistake very often.
तो ट्राई ब्लॉक बनाया। ट्राई के अंदर मैंने पहले एक प्रिंट करा दी statement, first statement of try block, फिर मैंने नंबर लिया, एक नंबर को प्रिंट करा दिया, ठीक है। फिर कैच के पास तो वो जाएगा नहीं क्योंकि कोई एरर वही नहीं आया, exception ही नहीं आया। फिर फाइनली के पास जाएगा, फाइनली ब्लॉक, और फिर ये प्रिंट हो गया। ओके, अब एक और एग्जांपल देखते हैं। एक और एग्जांपल इसमें क्या है हमारा, इसमें यह है कि पहले ट्राई ब्लॉक में हमारी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुई, first statement of try block, फिर हमारे पास exception आ गया, exception को हैंडल करा, इस exception आ गया, exception को हैंडल किया इसने array index out of bound, ये वाला आया हमारे पास। अब ये हमारे पास क्लास ही नहीं है, यानी कि ये वाला exception है ही नहीं, तो ये वाला कैच हमें हैंडल कर ही नहीं सकता। तो इसके बाद ये हैंडल नहीं हुआ, इसके बाद भी फाइनली एग्जीक्यूट हुआ, फाइनली ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ और आ, हमारे पास एरर तो आ ही गया था कि आ, जो भी अर्थमेटिक exception है, क्योंकि वो हैंडल नहीं किया था, तो इस स्टेटमेंट के पास नहीं गया कंट्रोल, क्योंकि वो वाला exception हमारा हैंडल नहीं हुआ। अब हम अगर ये सब ना लगाते, कैच अगर हम फाइनली ना लगाते इसमें, अगर हम फाइनली ना लगाते इसमें, तो हमारी first statement of the try block execute होती, फिर हमारा exception आ गया, वो exception हैंडल नहीं हुआ तो प्रोग्राम टर्मिनेट हो गया। इसलिए हमें टर्मिनेट होने से बचाने के लिए हमें exception handling करनी होती है, जो कि हमने इसमें नहीं की। हम इधर अर्थमेटिक exception लिख के आपको चेक करा देते हैं कि फाइनली प्रॉब्लम क्या है। अरिथमेटिक exception, देखिए इसके अंदर प्रिंट ये हुआ हुआ था, अदरवाइज तो ठीक है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। इसके अंदर ट्राई ब्लॉक के अंदर first statement of try block ये प्रिंट हुआ, फिर नंबर हमारा डिवाइड हो गया था, इस नंबर को इन्होंने अभी मैंने ये करके ही दिखा दिया आपको, तो यही सब हो रहा है इसमें। तो अब हमने पढ़ लिया try block, catch block, finally block, हमें exception को हैंडल कैसे करना है, ये सब हमने इस tutorial में देख लिया। इसका exception handling का अभी हम और भी डिटेल में और थोड़ा सा और पार्ट भी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी इस वीडियो को अच्छे से आपको समझना है, ये प्रोग्राम्स रन करके देखने हैं और टेस्ट your prep को सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और इस वीडियो के लिए thank you.